जब भी हम कन्वर्जन की बात करते हैं female to मेल या ट्रांसजेंडर की, तो फेशियल मैस्कुलाइजेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और अगर हम इसमें डिटेल में बात करें तो बियर्ड एक बहुत ही अहम हिस्सा प्ले करता है। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि किस तरीके से beard transplant से एक मैस्कुलिन फेस को क्रिएट किया जा सकता है, साथ ही साथ क्या प्रोसीजर होने वाला है और किस तरह की इसमें recovery होने वाली है। हेलो एवरीवन, मैं Dr. Kaushal हूं, मैं एसबी एस्थेटिक्स गुरुग्राम में काम करता हूं। और जैसा कि मैंने बताया कि आज हम बात करने वाले हैं beard transplant की उन पेशेंट्स में जो कि female to male conversion के लिए देख रहे हैं या ट्रांसजेंडर पेशेंट जो कि मेल कन्वर्जन के लिए देख रहे हैं। तो अगर मैं बात करूं beard transplant की, तो जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट स्टेप होता है beard transplant का वो होता है designing of the beard and the moustache line. तो जब भी हमारे पास पेशेंट कंसल्ट के लिए आते हैं, हम बहुत ही अच्छे तरीके से उनको असेस करते हैं, साथ ही साथ हम उनसे उनकी राय पूछते हैं कि उनको किस तरह का स्टाइल या डिज़ाइन चाहिए, और after discussing it with the patients हम डिसाइड करते हैं कि हमें किस तरीके का beard line और moustache line डिज़ाइन करना है। एक बारी हमने डिज़ाइन फाइनल कर लिया, उसके बाद हम transplant का प्रिपरेशन शुरू करते हैं, जिसमें कि हम कन्वेंशनली FUE technique के द्वारा beard transplant करते हैं। और हमारा जो डोनर एरिया होता है वो किसी भी दूसरे hair transplant या beard transplant की तरह हमारा बैक ऑफ the scalp होता है, जिससे कि हम डोनर एरिया से ग्राफ्ट हार्वेस्ट करते हैं और उसको transplant करते हैं। ट्रांसप्लांटेशन जो इन फॉलिकल्स का होता है वो पूरी तरह से local anaesthesia में होता है और आ, मैं बताना चाहूंगा कि इसमें किसी भी प्रकार का दर्द नहीं होता। कुछ एक पेशेंट्स को थोड़ी स्वेलिंग और बॉगीनेस की फीलिंग रहती है थ्रू आउट the transplant, जो कि विद टाइम चली जाती है। एक जो इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है hair transplant के बाद वो होता है कि इन फॉलिकल्स को नरिशमेंट प्रोवाइड करना और एक हेल्दी बेस प्रोवाइड करना, जिससे कि ये अच्छी तरह से अपने नए ट्रांसप्लांटेड जगह पे एसोसिएट होके इनमें से नए बाल आ सके। तो हम अपने सारे पेशेंट्स को Post transplant PRP की सलाह देते हैं, साथ ही साथ हम इनको टॉपिकल सीरम्स और ओरल मेडिकेशंस देते हैं, जिससे कि ये बाल अच्छी तरीके से आए और एक डेंस अच्छी बियर्ड और moustache इन पेशेंट्स को मिल सके। अगर हम इस सर्जरी में पूरी recovery की बात करें तो किसी भी और hair transplant या beard transplant की तरह तीन फेजेस होते हैं। पहला आपका स्कैबिंग फेज, जिसमें कि आपके ट्रांसप्लांटेड हेयर के अराउंड प्रोटीन सिक्रीशंस कलेक्ट होते हैं और वो स्कैब फॉर्म करते हैं। फिर हमारा अगले तीन महीने के लिए शेडिंग फेज होता है, जिसमें कि जो हेयर शाफ्ट प्रेजेंट होता है ग्राफ्ट के साथ वो शेड ऑफ हो जाते हैं और फिर इन ग्राफ्ट में से अगले तीन महीने में से नए बियर्ड ग्रो होने लगते हैं, जो कि आपको एक फाइनल रिजल्ट देते हैं। एक चीज़ जो ज़रूरी है जानना beard transplant में as compare to hair transplant, जो बाल की ग्रोथ होती है वो थोड़ी स्लो होती है, पर अच्छी घने बियर्ड आने में ऑलमोस्ट आठ से नौ महीने लगते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ख़ास करके ये वीडियो उन पेशेंट्स के लिए है जो कन्वर्जन सर्जरी के बारे में सोच रहे हैं, ताकि एक आपको ब्रीफ आइडिया मिल सके कि किस प्रकार से आप मैस्कुलाइजेशन की तरफ सोच सकते हैं और beard Transplant करवा सकते हैं। साथ ही साथ कन्वर्जन सर्जरी से रिलेटेड फेशियल फेमिनाइजेशन सर्जरी और मैस्कुलाइजेशन सर्जरी की और वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। और साथ ही साथ मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।